दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि कुछ समय पहले चाइना के third aircraft carrier मतलब Fujian को लेके एक बड़ा खबर आया था। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि चाइना इस Aircraft Carrier के सी ट्रायल को जल्दी शुरू कर सकता है और दोस्तों, अगर ऐसा होता है तो आने वाले कुछ समय के अंदर चाइना के बेड़े में और एक Aircraft Carrier आ जाएगा, जो कि भारत के लिए भविष्य में एक चिंता का विषय हो सकता है, क्योंकि ऑलरेडी चाइना भारत के चारों तरफ अपना बेसेस बना रहा है और इंडियन ओशन में अपने प्रेजेंस को बढ़ा रहा है और ऐसे में चाइना के पास अगर और एक Aircraft Carrier आ जाता है तो नो डाउट चाइना अपने जहाजों के साथ साथ एयरक्राफ्ट कैरियरों का भी डिप्लॉयमेंट भारत के नजदीक करेगा। और दोस्तों, ऐसे में लगातार ये भी सवाल उठ रहा है कि भारत की तरफ से कब अपने तीसरे Aircraft Carrier को लेकर काम शुरू किया जाएगा। बेसिकली दोस्तों, भारत का एक सपना है कि तीन एयरक्राफ्ट कैरियरों को एक साथ ऑपरेट किया जाए ताकि हमेशा दो Aircraft Carrier दो कोस्ट में डिप्लॉय रहे और इससे चाइना के खतरे को काफी कम किया जा सकेगा और India अपने सिक्योरिटी को और एनहांस कर सकेगा। पर वहीं पे दोस्तों, चाइना के Aircraft Carrier के खबर आने के बाद भारत के अंदर भारत के और एक Aircraft Carrier को लेकर चर्चा कई गुना बढ़ चुका है और इसी चर्चा के दरमियान अब खबरों में दावा किया जा रहा है कि भारत को शायद अपने नेक्स्ट Aircraft Carrier को लेकर ज्यादा इंतजार ना करना पड़े, क्योंकि नेवी की तरफ से हाल ही में तीसरे Aircraft Carrier को निर्माण करने को लेकर एक प्रपोजल जारी किया गया है और उसके बाद अब दावा किया जा रहा है कि India की तरफ से जल्द ही अपने तीसरे Aircraft Carrier के ऊपर भी काम शुरू कर दिया जाएगा। दोस्तों, कुछ ही समय पहले नेवी के इस प्रपोजल को देखते हुए Defense Minister Shri Rajnath Singh की तरफ से तीसरे Aircraft Carrier को लेकर अपना अनाउंसमेंट किया गया और दोस्तों, इसी अनाउंसमेंट के बाद माना जा रहा है कि भारत के जो तीन एयरक्राफ्ट कैरियरों को एक साथ ऑपरेट करने का सपना है वो शायद जल्द से जल्द पूरा हो। फिलहाल दोस्तों, भारत के बेड़े को अगर देखा जाए तो भारत के पास दो operational Aircraft Carrier है, जिनमें एक सोवियत यूनियन की तरफ से निर्माण किया हुआ INS Vikramaditya aircraft carrier है जो करीब करीब 45,000 टन वजन का है, जबकि दूसरा भारत के स्वदेशी Aircraft Carrier है जिसे कि INS Vikrant का नाम दिया गया है। और दोस्तों, इस Aircraft Carrier को IAC 1 मतलब इंडिजीनियस Aircraft Carrier 1 भी कहा जाता है और ये भी करीब करीब 45,000 टन वजन का ही है। और इस Aircraft Carrier को Indian Navy को सितंबर 2022 में सौंपा गया और ये पहला इंडिजीनियस Aircraft Carrier को स्वदेशी तरीके से निर्माण करने के बाद एक तरीके से भारत अपने Aircraft Carrier को लेकर आत्मनिर्भर हो चुका है और भारत के पास इतना कैपेबिलिटी आ चुका है कि वो अपने एयरक्राफ्ट कैरियरों को अपने ही बलबूते पे तैयार कर सके और अपने जरूरतों को पूरा कर सके। और इन्हीं कारणों की वजह से इस Aircraft Carrier के निर्माण के बाद IAC 2 को लेकर भी काफी अधिक चर्चा किया गया और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि अब IAC 2 को भी INS Vikrant के ही क्लास के मतलब INS Vikrant के ही सिस्टर शिप के रूप में बनाया जाएगा। हालांकि इससे पहले जो खबरों में दावा किया गया था उसके मुताबिक IAC 2 मतलब indigenous aircraft carrier 2 Vikrant के मुकाबले में वजन में अधिक भारी और करीब करीब पैंसठ हजार टन और आकार में बड़ा Aircraft Carrier होना था। पर जल्द से जल्द एयरक्राफ्ट कैरियरों के जरूरतों को पूरा करने के लिए प्लान को थोड़ा बदला गया है और अब IAC 2 को 45,000 टन के Aircraft Carrier के रूप में ही बनाया जाएगा और IAC 3 शायद बड़े Aircraft Carrier मतलब पैंसठ हजार टन वजन का Aircraft Carrier हो। वहीं पे दूसरी तरफ अगर चाइना को देखा जाए तो चाइना के बेड़े में फिलहाल जो दो Aircraft Carrier operational है उनमें से एक तो सोवियत यूनियन की तरफ से निर्माण किया हुआ Aircraft Carrier है जिसे कि चाइना में Liaoning का नाम दिया गया है, जबकि दूसरा Aircraft Carrier भी उसी क्लास का ही है। मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं कि चाइना की तरफ से उस Aircraft Carrier को कॉपी करके ही बनाया गया है और इसे Shandong का नाम दिया गया है।
हालांकि तीसरा Aircraft Carrier पहले दो Aircraft Carrier से संपूर्ण रूप से अलग और रिपोर्ट के मुताबिक करीब करीब अस्सी हजार टन का फ्लैट डेक Aircraft Carrier है, जो कि नो डाउट चाइना के नेवल बेड़े को काफी अधिक क्षमता देगा। और दोस्तों ये Aircraft Carrier भारत के लिए आने वाले समय में एक कंसर्न का कारण बन सकता है, क्योंकि चाइना के रिपोर्ट के मुताबिक इस Aircraft Carrier में एक साथ करीब करीब साठ के आसपास एयरक्राफ्टों को डिप्लॉय किया जा सकता है और साठ एयरक्राफ्ट लेके अगर इंडियन ओशन के अंदर चाइना इस एयरक्राफ्ट का डिप्लॉयमेंट करता है तो नो डाउट इससे इंडियन ओशन के अंदर चाइना का जो पकड़ है वो मजबूत होगा और भारत के लिए इसे काउंटर करना थोड़ा चैलेंजिंग होगा। पर दोस्तों दूसरे इंडिजीनियस Aircraft Carrier या फिर कहे तो नेवी के तीसरे Aircraft Carrier को लेकर जो प्लान बनाया जा रहा है वो असल में काफी फास्ट फॉरवर्ड में बन सकेगा, क्योंकि रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि अगर सेम क्लास के Aircraft Carrier को निर्माण किया जाता है तो कोची शिपयार्ड लिमिटेड की तरफ से पांच साल के अंदर इस Aircraft Carrier को तैयार किया जा सकेगा। हालांकि अगर पैंसठ हजार टन के भारी भरकम Aircraft Carrier को तैयार किया जाता है तो संपूर्ण रूप से नए डिजाइन और नए कंस्ट्रक्शन मैकेनिज्म के अंतर्गत इस Aircraft Carrier को निर्माण करने के लिए दस साल या उससे अधिक समय का इंतजार करना पड़ेगा, जो कि भारत के लिए एक भारी इंतजार हो सकता है, क्योंकि इस दरमियान INS Vikramaditya Aircraft Carrier पुराना हो जाएगा और अगर कोई डिले होता है तो तब तक शायद INS Vikramaditya Aircraft Carrier को रिटायर्ड भी कर दिया जाए। मतलब इस प्लान के अंतर्गत भारत के तीन एयरक्राफ्ट कैरियरों को एक साथ ऑपरेट करने का सपना शायद पूरा ना हो और अगर पूरा होता भी है तो शायद कुछ ही सालों के लिए पूरा हो। पर अगर दूसरे इंडिजीनियस Aircraft Carrier को पांच साल के अंदर तैयार कर लिया जाता है तो नो डाउट इससे भारत के तीन Aircraft Carrier को सब बनाने का सपना पूरा होगा और साथ ही साथ इस दरमियान पैरेलली भारत को एक पैंसठ हजार टन के भारी भरकम Aircraft Carrier के तहत भी आगे बढ़ना पड़ेगा, तभी जाके भारत चाइना को काउंटर कर सकेगा या फिर कहे तो INS Vikramaditya Aircraft Carrier के रिटायरमेंट के बाद भी भारत के पास तीन Aircraft Carrier होगा। पर Defense Minister Rajnath Singh की तरफ से जो अनाउंसमेंट किया गया है वो इस साल के सबसे बड़े अनाउंसमेंटों में से एक के रूप में देखा जा रहा है, क्योंकि इसके बाद भारत के और एक स्वदेशी Aircraft Carrier का जो सपना है वो पूरा होने जाएगा। अब दोस्तों एक तरफ जहां पर Defense Minister श्री राजनाथ सिंह की तरफ से Aircraft Carrier को लेकर बड़ा अनाउंसमेंट किया जा रहा है, तो वहीं पे नेवी की तरफ से अपने तीसरे इंडिजीनियस Aircraft Carrier या फिर कहे तो पैंसठ हजार टन भारी भरकम Aircraft Carrier को लेकर भी अभी से ही प्लान शुरू किया जा रहा है और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों को जिस तरीके से स्की जंप वाले एयरक्राफ्ट कैरियरों में डिप्लॉय करने के लिए तैयार किया जा रहा है, उसी तर्ज पे इन एयरक्राफ्टों के एक अपग्रेडेड वर्जन को भी तैयार किया जाएगा, जो कि फ्लैट डेक Aircraft Carrier के ऊपर तैनात होगा, मतलब कैटापुल्ट लॉन्चिंग से भी लॉन्च किया जा सकेगा। और आप लोगों को बता दूं कि करंट दो Aircraft Carrier फिलहाल स्की जंप से लैस है और नेक्स्ट Aircraft Carrier को भी शायद स्की जंप Aircraft Carrier के रूप में ही बनाया जाएगा। तो ऐसे में अगर twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों के कैटापुल्ट लॉन्चिंग वेरिएंटों को बनाया जाता है तो नो डाउट ये I A C three या फिर कहे तो इंडिजीनियस Aircraft Carrier थ्री के लिए ही होगा। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी के तरफ से नेवी के twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों के रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए दो अलग अलग तरीके से आगे बढ़ाया जा रहा है, जिनमें सबसे पहला तरीका तो है short take off but arrested recovery systems के साथ एयरक्राफ्टों का डेवलपमेंट करना, जो कि करंट दोनों ही Aircraft Carrier मतलब INS Vikrant और आईएनएस विक्रमादित्य के लिए होगा, जबकि इसके अलावा एक catapult assisted launch but arrested recovery aircraft को भी तैयार किया जाएगा, जो आईएनएस विक्रांत और विक्रमादित्य के लिए तो एटलीस्ट नहीं है और इवन शायद इंडिजीनियस Aircraft Carrier टू के लिए भी नहीं होगा। और दोस्तों, इससे एक बात कंफर्म हो गया है कि इंडिजीनियस Aircraft Carrier दो के निर्माण के बाद भारत की तरफ़ से यहाँ पे रुका नहीं जाएगा, बल्कि तीसरे Aircraft Carrier को भी बनाया जाएगा। और साथ ही साथ ये भी कंफर्म हो चुका है कि तीसरे जो Aircraft Carrier है वो असल में INS Vikrant के सिस्टर शिप या फिर कहे तो स्की जंप वाले छोटे Aircraft Carrier नहीं होगा, बल्कि आकार में काफ़ी बड़ा और भारी भरकम मतलब करीब करीब पैंसठ हज़ार टन के फ्लैट डेक Aircraft Carrier होगा, जो कि कैटेपुल्ट लॉन्चिंग सिस्टम और अरेस्टेड रिकवरी सिस्टमों से लैस होगा। और दोस्तों, इस तरीके के Aircraft Carrier नो डाउट काफ़ी भारी भरकम एयरक्राफ्टों को लॉन्च कर सकेगा, जिनमें खाली भारी भरकम फाइटर एयरक्राफ्ट ही नहीं है, बल्कि ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट और एवैक्स एयरक्राफ्ट भी शामिल होगा। यहाँ पे दोस्तों, आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूँ कि नेवी के कैरियर बेस्ड फाइटर एयरक्राफ्टों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए ऑलरेडी नेवी की तरफ़ से एक मेगा प्लान बनाया जा चुका है, जिसके अंतर्गत करंटली नेवी के द्वारा मिग ट्वेंटी एयरक्राफ्टों का यहाँ पे उपयोग किया जा रहा है। तो वहीं पे मिग ट्वेंटी के बाद राफेल एम एयरक्राफ्टों को फ्रांस से खरीदा जाएगा और रिपोर्ट के मुताबिक करीबन ऐसे छब्बीस एयरक्राफ्टों खरीद के Indian Navy के द्वारा अपने दोनों ही एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर डिप्लॉय किया जाना है। जबकि इन छब्बीस एयरक्राफ्टों के बाद जो बाकी रिक्वायरमेंट है वो संपूर्ण रूप से स्वदेशी तरीके से ही पूरा किया जाएगा और मिग ट्वेंटी के एयरक्राफ्टों को साल दो से रिप्लेस करने के लिए नेवी के द्वारा स्वदेशी twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों खरीदा जाएगा और रिपोर्ट के मुताबिक करीब करीब ऐसे 45 एयरक्राफ्टों को Indian Navy के द्वारा ऑलरेडी खरीदने का कमिटमेंट किया जा चुका है। पर नो डाउट Aircraft Carrier की संख्या बढ़ने के साथ साथ Indian Navy के इस तरीके के एयरक्राफ्टों के रिक्वायरमेंट भी बढ़ेगा। हालाँकि दोस्तों, अगर INS Vikrant के बाद दूसरे इंडिजीनियस Aircraft Carrier को as a flat deck aircraft carrier के रूप में ना बना के स्की जंप Aircraft Carrier के रूप में बनाया जाता है तो नो डाउट इसके लिए भी करीब करीब चालीस के आसपास और अतिरिक्त short take off but arrested recovery technology के twin engine deck based fighter aircraft को खरीदा जाएगा। और अगर तीसरे इंडिजीनियस Aircraft Carrier एक फ्लैट डेक Aircraft Carrier होता है तो नो डाउट इसके लिए कम से कम साठ से पैंसठ twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों के ऐसे वेरिएंटों को खरीदा जाएगा जो कैटपुल लॉन्चिंग से लॉन्च हो सके और अरेस्टेड रिकवरी से रिकवर हो सके। मतलब दोस्तों, इसके साथ साथ दूसरा बात यह भी कंफर्म हो गया कि जिस twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट के ऊपर एक तरीके से अब तक कुछ कुछ संदेह था, वो संदेह भी दूर हो रहा है और नेवी को आने वाले समय में काफ़ी बड़े मात्रा में twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों का रिक्वायरमेंट होगा। और इसके लिए अगर भारत की तरफ़ से इस तरीके के एयरक्राफ्टों को स्वदेशी तरीके से बनाया जाता है तो इससे भारत का इन्वेस्टमेंट किसी भी तरीके से नुकसान में नहीं जाएगा। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि क्या भारत को खाली नेवी के लिए ही twin engine deck based fighter aircraft बनाना चाहिए या फिर एयरफोर्स को भी इन एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहिए? कॉमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।